जन्रेल सिंग जी तैंक यू स्पीकर पेड़िग अदेक्षम होते हैं दिली के प्राइवेट स्कूल्स में EWS कोटा होता है जिसमें EWS से संबंदित परिवार के बच्चों को दाखिला दिया जाता है द्रो होता है और मेरे को इस बात की खुशी है कि पिछले आट-दस साल में जो पहले एडमिशन नहीं हो पाते थे EWS के बच्चों के अब हो रहे हैं पर अभी भी उसमें कुछ गुझाश बची है लगातार इन पिछले कुछ दिनों से हमारे दफ्तरों में बहुत सारे पेरेंट्स आ रहे हैं जो कहरें कि अभारा EWS में नतीजा आने के बाद भी ड्रो में नाम आने के बाद भी स्कूल में अडमिशन नहीं हो पारा इसके संबंध में डीडी को लिखित शिकायत देने के बाद भी कोई उप्युक्त कारवाई नहीं हुई तो मैं यह निवेदन करना चाहता हूं कि मानि शिक्षा मंतरी को यह ऐसा प्रोवीजन करें जिससे जितने भी EWS के नतीजे निकाले गए हैं इंशोर किया जाए कि उन सबके अडमिशन हो जाएं और जो नहीं हुए उनको इबिजेटली कोई alternate school दिया जाए ताकि समय ना निकले किया कया जाता है private school और दवारा कुछ private school और दवारा कि जानमूच के बच्चों को delay किया जाता है तीन बच्चे जर्नल के आएंगे तो एक बच्चा EWS कर लेंगे ऐसा कर करके कई बारी वो परिवार जिनका नाम ड्रॉ में आया होता है वो मजबूरी में किसी दूसरे स्कूल में जाके अड्मिशन ले लेते हैं और फिर उसके बाद उनकी वो सीट वेकेंट रह जाती है तो एजुकेशन डिपार्टमेंट कोई पुक्ता इस चीज का अरेजमेंट करें जिससे इन सभी बच्चों के अड्मिशन हो जाएं थैंक्यू स्पीकर में